हेलो ऑफिसर्स, Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमने अब तक रीजनिंग में दो सेशंस किए हैं, आज हम फिर से रीजनिंग के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं रीजनिंग का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पजल्स। ठीक है, तो आज के सेशन का डिस्कशन टॉपिक रहेगा पजल्स, रीजनिंग का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि पजल्स का वेटेज रीजनिंग में बहुत ज़्यादा होता है। अगर प्री एग्जाम देखते हैं आप, अभी LIC AAO और SBI PO दोनों के एग्जाम्स आने वाले हैं, तो इनके प्री में 35 मार्क्स में से कम से कम 20 मार्क के लिए पजल आनी ही आनी है। ओके, LIC AAO और SBI PO दोनों में भी यही सिनारियो रहेगा। मेंस में कम से कम 30 टू 40% वेटेज पजल का रहेगा। ठीक है, तो इस वेटेज को ध्यान में रखते हुए हमें पजल का प्रिपरेशन चालू करना है। ओके, पजल का प्रिपरेशन चालू करने से पहले सबसे पहले तो हम पजल इस वर्ड का मतलब समझते हैं, क्योंकि कोई भी टॉपिक हमें चालू करना है प्रिपेयर करने के लिए तो हमें उस टॉपिक को एकदम बेसिक से चालू करना है। ठीक है, पजल का मतलब क्या होता है? आपने कई बार पजल सॉल्व किए भी होंगे, आपने पजल ये वर्ड सुना भी होगा। पजल का मतलब होता है कंफ्यूज करना। ठीक है, पजल का मतलब क्या होता है? पजल का मतलब होता है कंफ्यूजन। आपने कई बार एक फ्रेज भी सुनी होगी, to confuse someone, to puzzle someone. To puzzle someone का मतलब क्या होता है? किसी को कंफ्यूज करना। ठीक है, एग्जाम में भी एक्चुअली में यही होता है। जो भी इंफॉर्मेशन हमने अब तक सीधी सीधी और स्ट्रेट फॉरवर्ड देखी थी, वही इंफॉर्मेशन क्या कर दी जाती है, थोड़ी सी ट्विस्ट करके आगे पीछे दी जाती है, और इसी को हम क्या कहते हैं? पजल कहते हैं। ओके, अब पजल सॉल्व करना मतलब क्या करना होता है? ये जो आगे पीछे और कंफ्यूज करके जो इन्फॉर्मेशन हमें दी है, उस इन्फॉर्मेशन को हमें सीधा सीधा करके सॉर्ट आउट करना होता है, और इसी को हम बोलते हैं पजल सॉल्व करना। क्लियर हो गया? अब देखो, अगर हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो पजल को हम दो कैटेगरीज में क्लासीफाई कर सकते हैं। पजल की पहली कैटेगरी है अरेंजमेंट और पजल की दूसरी कैटेगरी है मिसलेनियस। अरेंजमेंट में क्या-क्या आता है देखो, अरेंजमेंट में हमें किसी पर्टिकुलर पैटर्न के ऊपर, किसी पर्टिकुलर लॉजिक के ऊपर चीज़ों को अरेंज करना होगा। जैसे कि अरेंजमेंट का सबसे पहली कैटेगरी हो सकती है रो बेस्ड अरेंजमेंट। ठीक है, अरेंजमेंट में दूसरी कैटेगरी आती है कॉलम बेस्ड अरेंजमेंट, और अरेंजमेंट की तीसरी कैटेगरी है ज्योमेट्रिकल फिगर्स बेस्ड अरेंजमेंट।
इन तीन टाइप की अरेंजमेंट के साथ हमें डील करना है। हम वन बाय वन सारे टाइप्स डिटेल में समझते हैं क्या है। रो बेस्ड अरेंजमेंट, रो से आपको समझ में आया ही होगा कि चीज़ों को, जो कोई भी चीज़ें होंगी हमें क्या करना है, उनको एक लाइन में अरेंज करना है, ठीक है। जैसे मान लो कुछ लोग दिए हैं हमें, आठ लोग दिए हैं और वो एक लाइन में बैठे हुए हैं, ठीक है, और सभी का फेस नॉर्थ की तरफ है। तो यहाँ से हमें ये समझ में क्या आता है कि इस पजल की टाइप कौन सा है, इस पजल का टाइप है रो बेस्ड अरेंजमेंट, मतलब चीज़ों को एक लाइन में एक के बाजू में एक अरेंज करना है, ठीक है। अब यहाँ पर ही अगर एग्जाम में हमें दे दिया जाएगा कि कुछ बॉक्सेस एक दूसरे के बाजू में रखे हुए हैं, तो क्या ये बॉक्स बेस्ड पजल बन जाएगी? मेरे हिसाब से तो नहीं, क्योंकि पजल को अगर हम उसके वेरिएबल के नाम से जानते हैं तो फिर हम इसमें चीज़ें खामखा बढ़ा रहे हैं, ठीक है। क्या करना है हमें, पजल को हमेशा उसकी थीम से जानना है। जैसे कि बॉक्सेस साइड में रखने तो कोई फर्क नहीं पड़ता, साइड में तो रखे हैं, साइड में रखे हैं मतलब वो अरेंजमेंट का थीम अभी भी क्या है, एक लाइन में चीज़ों को अरेंज करना है। ये चीज़ें कुछ भी हो सकती है, लोग हो सकते हैं, बॉक्सेस हो सकते हैं, या फिर पार्किंग में खड़ी कुछ कार्स हो सकती है, बिल्डिंग्स हो सकती है, या और कोई भी चीज़ें हो सकती है, ठीक है। पर बेसिकली इसका थीम क्या रहेगा, एक के बाजू में एक चीज़ों को अरेंज करना, ये रहेगा थीम हमारा रो बेस्ड अरेंजमेंट का। पहली कैटेगरी क्लियर हो गई, बढ़ते हैं दूसरी कैटेगरी की तरफ। दूसरी कैटेगरी क्या है? दूसरी कैटेगरी है कॉलम बेस्ड अरेंजमेंट। कॉलम का मतलब क्या होता है, रो एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट देखा हमने, कॉलम आएगा वर्टिकल, ठीक है। हमें अरेंजमेंट, जब भी चीज़ों की अरेंजमेंट वर्टिकल फॉर्मेट में करनी होगी उसको हम ट्रीट कैसे करेंगे, कॉलम बेस्ड अरेंजमेंट में ट्रीट करेंगे। जैसे कि मान लो हमें दिया है कि एक आठ फ्लोर की बिल्डिंग है और उसमें आठ लोग अलग अलग फ्लोर पे रहते हैं, ठीक है। अब आठ फ्लोर की बिल्डिंग मतलब ये फ्लोर कैसे आने वाले हैं, एक के ऊपर एक आने वाले हैं, ओके। अब ये फ्लोर अगर एक के ऊपर एक आते हैं मतलब एक के ऊपर एक अरेंजमेंट हो गया, तो इसका थीम क्या हो जाएगा, कॉलम बेस्ड अरेंजमेंट। क्लियर हो गया दोस्तों। अब यही फ्लोर की जगह हमें दे दिया जाएगा कि कुछ बॉक्सेस एक दूसरे के ऊपर एक रखे हैं, फिर से ये अरेंजमेंट की थीम पैटर्न क्या आ गया अरेंजमेंट का, वर्टिकल अरेंजमेंट आ गया, तो इसका मतलब ये कौन सा अरेंजमेंट हो जाएगा, कॉलम बेस्ड अरेंजमेंट। क्लियर हो गया यहाँ तक। हमने अभी तक दो कैटेगरीज डिस्कस की है, एक रो बेस्ड अरेंजमेंट है, रो बेस्ड अरेंजमेंट मतलब चीज़ों को हमें एक लाइन में अरेंज करना है। दूसरा है column based arrangement, column based arrangement मतलब चीज़ों को हमें एक के ऊपर एक अरेंज करना है। क्लियर हो गया आपको, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगली कैटेगरी की तरफ जो है हमारी ज्योमेट्रिकल फिगर्स बेस्ड अरेंजमेंट। अब ये क्या है? अब ज्योमेट्रिकल फिगर बेस्ड अरेंजमेंट मतलब हमें अलग अलग ज्योमेट्रिकल शेप्स के फिगर दे दिए जाएंगे। जैसे कि सर्कुलर टेबल दे दिया जाएगा, रेक्टेंगुलर टेबल दे दिया जाएगा, स्क्वायर दे दिया, ट्रायंगुलर टेबल दे दिया जाएगा। ऐसे अलग अलग शेप्स के हमें टेबल्स दे दिए जाएंगे और कुछ लोगों को उन टेबल्स के अराउंड बिठाया जाएगा।
ओके, तो यहाँ पर हमें क्या दिया जाता है, अलग अलग शेप्स के टेबल और उनके बाजू में लोगों को बिठाया जाता है। ओके, और फिर कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से, पजल के कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से क्या किया जाता है, इंफॉर्मेशन दे दी जाती है। सब लोग अंदर की तरफ देख रहे हैं, सब लोग बाहर की तरफ देख रहे हैं, कुछ अंदर कुछ बाहर, इस हिसाब से कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से यहाँ पर वेरिएशंस किए जा सकते हैं। ठीक है, अब देखो ट्रायंगुलर, रेक्टेंगुलर, सर्कुलर, ये कोई अलग अलग नहीं है, सब में बेसिकली अप्रोच सेम ही लगता है। लेफ्ट राइट थोड़ा सा वहाँ पर क्लियर हो गया और कुछ प्रॉपर्टीज होती है वो थोड़ी सी समझ में आ गई, तो ये पार्ट हमारा आसान हो जाता है। अब तक हमने क्या देखा है, सबसे पहले तो हमने पजल इस वर्ड का मतलब देखा है, फिर एग्जाम के हिसाब से अब तक आईबीपीएस में और जो भी आईबीपीएस एग्जाम्स कंडक्ट कराता है उनमें कौन-कौन से पजल्स आए उनको हम कैटेगराइज करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आगे चल के इन कैटेगरीज, कैटेगरीज के साथ हम थोड़ा सा आसानी से डील कर सकें। क्लियर हो गई आपको तीन कैटेगरीज। ठीक है, हम बढ़ते हैं मिसलेनियस की तरफ। मिसलेनियस में क्या-क्या पजल्स बन सकती है, देखो मिसलेनियस में जो भी रीजनिंग में हमने चैप्टर्स देखे हैं उन सारे चैप्टर्स पर पजल बन सकती है। जैसे ब्लड रिलेशन पर पजल बन सकती है, ठीक है, मैं पूरा लिख देता हूं यहाँ पर। ब्लड रिलेशन पर पजल बन सकती है, डायरेक्शन डिस्टेंस पर पजल बन सकती है, ऑर्डर एंड रैंकिंग पर पजल बन सकती है, इसके बाद शेड्यूलिंग पर पजल बन सकती है, और इसके बाद आखिरी कैटेगरी होती है बैंकिंग स्पेशल। ठीक है, ये सारी कैटेगरीज समझते हैं। ब्लड रिलेशन चैप्टर आपने किया है दोस्तों, ब्लड रिलेशन में आपने अलग अलग टाइप्स के रिलेशंस देखे हैं। ठीक है, तो ब्लड रिलेशन में जो भी हमने क्वेश्चंस किए हैं उन्हीं क्वेश्चंस में इंफॉर्मेशन थोड़ी सी कम ज़्यादा करके उनको ट्विस्ट करके ब्लड रिलेशन पर पजल बनाई जाती है। डायरेक्शन डिस्टेंस देखते हैं। डायरेक्शन डिस्टेंस में कई बार पजल पूछी गई है, जैसे कि कुछ पार्किंग में कुछ कार्स खड़ी थी, उनके बीच में जो डिस्टेंस था वो सीधा सीधा ना देकर कुछ मल्टीपल कुछ मल्टीप्लिकेशन के फॉर्मेट में दिया था, उसके कुछ इक्वेशंस बन रहे थे, तो ये डायरेक्शन डिस्टेंस पर पजल हो गई। इसके बाद ऑर्डर एंड रैंकिंग पर पजल बनती है। ऑर्डर एंड रैंकिंग सबसे पहले समझते हैं ये है क्या। ऑर्डर बेसिकली हमारे पास दो ही ऑर्डर होते हैं, एक होता है असेंडिंग ऑर्डर और दूसरा होता है डिसेंडिंग ऑर्डर। ठीक है, मान लो एक एग्जाम हुई है और उस एग्जाम्स में कुछ स्टूडेंट्स ने मार्क्स सिक्योर किया है। अगर हम सारे स्टूडेंट्स को उनके मार्क्स के डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाते हैं तो जो सबसे पहला आएगा उसका रैंक हाईएस्ट होगा, है ना। मतलब ऑर्डर के हिसाब से ही क्या लगता है, रैंक लगता है। तो ऑर्डर और रैंक इनका रिलेशन आपस में क्या होता है ये समझना ज़रूरी होता है। ये समझ में आ गया तो इस कैटेगरी में जो भी पजल्स आएंगे उनको हम थोड़ा सा आसानी से डील कर सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं अगली कैटेगरी की तरफ। अगली कैटेगरी है शेड्यूलिंग।
ओके, शेड्यूलिंग का मतलब क्या होता है? शेड्यूलिंग का मतलब होता है टाइम टेबल। ओके, शेड्यूल का मतलब आपने सुना होगा कि टाइम टेबल वगैरह। शेड्यूल मतलब टाइम के हिसाब से हमें चीज़ों को अरेंज करना है। टाइम के हिसाब से चीज़ों को अरेंज करना है मतलब क्या कि मान लो एक हफ्ते का टाइम दिया है, उसमें सात सब्जेक्ट्स देकर हमें हफ्ते का टाइम टेबल बनाने के लिए कहा है, या फिर कुछ मंथ्स दिए हैं उसमें कुछ डेट्स दिए हैं और उन डेट्स में हमें कुछ बर्थडे, सेमिनार्स या और कुछ इवेंट्स अरेंज करने हैं। ओके, बेसिकली इस कैटेगरी में जो भी पजल्स आती है उनमें हमें कंडीशंस कैसे मिलती है कि इससे पहले ये चीज़ हुई थी, इसके बाद में ये इवेंट हुआ था, तो पहले और बाद में मतलब टाइम के हिसाब से यहाँ पर चीज़ों को दे रहे हैं हमें। ओके, तो यहाँ पर चीज़ें और कंडीशंस हमें कैसे मिलेगी, टाइम के हिसाब से मिलेगी। ठीक है, अब तक हमने जितनी भी कैटेगरीज डिस्कस की है सारी क्लियर हुई होगी। बढ़ते हैं हमारी आखिरी कैटेगरी की तरफ। आखिरी कैटेगरी है बैंकिंग स्पेशल। अब ये क्या कैटेगरी है banking special? Okay, banking special मतलब अगर एक ही लाइन में मुझे कहना है तो मैं सीधा सीधा ये कहूँगा कि जो पजल की प्रैक्टिस हमसे नहीं हुई है और वो फिर भी एग्जाम में आ गई तो उसको हम कहते हैं बैंकिंग स्पेशल। ये क्या है? प्रैक्टिस नहीं की फिर भी एग्जाम में आ गई मतलब क्या? देखो दोस्तों, आईबीपीएस की एक बहुत बड़ी खासियत रही है कि उसको सरप्राइज या शॉक देने की आदत है, जो कि हमें मेंस में हर बार देखने को मिलता है। ओके, तो यहाँ पर ही कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन करके ये बैंकिंग स्पेशल बनाया जाता है। ओके, अब इसकी प्रैक्टिस हमें कैसे करनी है, देखो बैंकिंग स्पेशल को अच्छे से डील करने के लिए, ये कैटेगरी अच्छे से इस पर कमांड बनाने के लिए हमें क्या करना है, ये जो हमने अब तक सारी कैटेगरीज जो देखी है इनके ऊपर हमारी कमांड बहुत अच्छी होनी चाहिए। बैंकिंग स्पेशल मतलब क्या बनेगा कि इन्हीं सारी चीज़ों की खिचड़ी बनाकर यहाँ पर पजल्स डिज़ाइन किए जाएंगे। ओके, जैसे कि पिछले साल में I B P S P O mains में क्या हुआ था कि एक पजल में कंडीशंस उन्होंने कुछ कोडिंग के फॉर्मेट में दी थी, जैसे ए डॉलर बी मीन्स जो ए के सेकंड राइट में बैठता है उसकी सैलरी इतनी है एंड सो ऑन। ठीक है, जो वो हम आगे चलकर जब इन टाइप के पजल्स को डिस्कस करेंगे हम इसको डेफिनेटली देखेंगे कि ये होता क्या है। क्लियर हो गया दोस्तों? अब तक हमने क्या किया है कि पजल को सिर्फ समझने की कोशिश की है, पजल इसको अप्रोच कैसे करना है, सॉल्व कैसे करना है, ये अब तक हमने कुछ भी नहीं देखा है। बट पजल की कैटेगरी कौन-कौन सी होती है और कौन-कौन से कैटेगरी से पजल एग्जाम में आती है, बस इतना हमने देखा है। ओके, यहाँ पर क्लियर हो गया सबको। ये कैटेगरीज डिस्कस करने का मतलब क्या है, हमें पजल पढ़ने के बाद वो पजल इनमें से कौन से कैटेगरी में जाती है ये समझना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इसी कैटेगरी के अकॉर्डिंग हम अपना बेस चूज करने वाले हैं, जो कि पजल के सॉल्यूशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्योंकि जितना सटीक आपका बेस रहेगा उतना सॉल्यूशन आपका जल्दी आएगा और उतनी परेशानी आपको कम होगी।
क्लियर है? अब देखो, मैं अगर आपको कहता हूं कि एक लाइन, लाइन में चार लोग बैठे हुए हैं और सभी का फेस नॉर्थ की तरफ है, तो क्या समझ में आता है आपको कि पजल इनमें से कौन से कैटेगरी में जा रही है? लाइन में चार लोग बैठे हैं, सब लोग नॉर्थ की तरफ देख रहे हैं, मतलब डेफिनेटली ये रो बेस्ड अरेंजमेंट है। चार लोगों को हमें लाइन में मतलब एक के बाजू में एक अरेंज करना है, तो ये अरेंजमेंट कौन सी हो गई? ये अरेंजमेंट हो गई रो बेस्ड अरेंजमेंट। इतना समझ में आने के बाद अब हमें क्या करना है, हमारा बेस बनाना है। बेस मतलब देखो एक दो तीन चार, क्लियर है? हमने चार लोगों के लिए एक लाइन में जगह बना दी, तो ये हो गया हमारा बेस। क्लियर हुआ? यहां से आगे जो भी कंडीशंस हमें मिलेंगी वो कंडीशंस हम यहां पर इस बेस में रिलेट करने की कोशिश करेंगे, जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिलती है। ओके, और पजल को थोड़ा सा सिस्टमैटिकली डील करने के लिए हम क्या करेंगे कि इंफॉर्मेशन को तीन कैटेगरीज में क्लासिफाई करेंगे ताकि इसके साथ डील करने में हमें थोड़ी आसानी हो। जैसे कि मैं अगर आपको कहता हूं कि A sits at the extreme left end of the row, क्या कहा मैंने आपको कि A sits at the extreme left end of the row, तो आप ए को इस लाइन में कहां पर लोगे? आप एक्सट्रीम लेफ्ट में मतलब ए को डेफिनेटली यहां पर ले पाएंगे, है ना। मैंने जो भी इंफॉर्मेशन अभी आपको दी थी वो इंफॉर्मेशन सीधा सीधा आप इस बेस में रिलेट कर सकते थे। ओके, तो ये इंफॉर्मेशन की हमारी पहली कैटेगरी है जहां पर इंफॉर्मेशन सीधी सीधी और स्ट्रेट फॉरवर्ड दी जाएगी। सीधी सीधी और स्ट्रेट फॉरवर्ड इंफॉर्मेशन का मतलब क्या है? जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिलेगी पजल में वो सारी इंफॉर्मेशन हम डायरेक्टली बेस में रिलेट कर सकते हैं बिना किसी कंफ्यूजन के। क्लियर हो गया? ये पजल की सबसे आसान इंफॉर्मेशन की कैटेगरी है। तो ये हमारी पहली कैटेगरी थी। ओके, अगर मैं आपको कहता हूं कि A sits at the end of the row, अब मैंने क्या कहा आपको कि ए लाइन के एंड में बैठता है। अब देखो जरा इस इंफॉर्मेशन को हमारे बेस में रिलेट करने की कोशिश करते हैं। लाइन के एंड में ए को लेना है तो लाइन के तो दो एंड है, इसमें से कौन सी एंड पर ए को लेना है ये अभी क्लियर है क्या हमें? नहीं है। यहाँ पर इस इंफॉर्मेशन की वजह से हमारा क्या हो रहा है कि कंफ्यूजन हो रहा है कि एग्जैक्टली ये इंफॉर्मेशन हम बेस में कैसे रिलेट कर सकते हैं, ए को लेफ्ट एंड पर ले या फिर ए को राइट एंड पर ले। क्लियर हो गया? तो इंफॉर्मेशन की हमारी दूसरी कैटेगरी क्या है कि जहां पर अगर हम वो इंफॉर्मेशन बेस में रिलेट करने जाएंगे तो हमारा कंफ्यूजन होगा और वो कंफ्यूजन लिमिटेड हद तक रहेगा, थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होगा उसमें। ओके, देखो यहां पर कंफ्यूजन होकर कितनी केस बनी थी, सिर्फ दो केस बनी थी। एक केस में ए लेफ्ट में आ सकता था और दूसरी केस क्या थी, वो राइट एंड में जा सकता था। कंफ्यूजन था लेफ्ट या राइट, पर वो लिमिटेड ही था ना, क्योंकि दो ही केसेस बन रही थी यहाँ पर। ठीक है, तो ये इंफॉर्मेशन की दोनों कैटेगरी समझ में आ गई आपको। पहली कैटेगरी क्या है, जिसमें इंफॉर्मेशन बिल्कुल सीधी सीधी और स्ट्रेट फॉरवर्ड दी जाएगी, जो इंफॉर्मेशन डायरेक्टली हम अपने बेस में रिलेट कर पाएंगे।
दूसरी कैटेगरी क्या होगी? इंफॉर्मेशन की वो कैटेगरी जहां पर हमारा कंफ्यूजन होगा पर वो लिमिटेड लेवल तक रहेगा। ओके, अब अगर मैं आपको कहता हूं कि ए और बी हमेशा एक साथ होनी चाहिए, क्या कहा मैंने आपको? ए और बी हमेशा एक साथ होने चाहिए, तो आप ये पॉइंट यहां पर कैसे रिलेट कर सकते थे? चलिए कोशिश करते हैं क्या क्या हो सकता था यहां पर। हम ए और बी ऐसे ले सकते थे, है ना, एक साथ, मतलब ये सीक्वेंस उल्टा भी हो सकता था क्योंकि हमें अभी तक कुछ भी पता नहीं है। या फिर हम ए और बी को यहां पर ऐसे ले सकते थे, ये सीक्वेंस अगर उल्टा कर दिया तो ये यहां पर ऐसे भी आ सकते थे, ठीक है। या फिर ए और बी हम यहां पर ऐसे ले सकते थे, या फिर बी को यहां पर और ए को यहां पर ऐसे भी ले सकते थे। इंफॉर्मेशन क्या दी थी हमें? ए और बी हमेशा एक साथ होनी चाहिए। देखो क्या हुआ है, अगर ये इंफॉर्मेशन हमने अपने बेस में रिलेट करने की कोशिश की है या फिर करते हैं तो कितनी केसेस बन रही है यहाँ पर? एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः केसेस बन रही है। और इनमें से कौन सी केस सही है ये अभी पता है क्या हमें? नहीं है। तो ये हमारे इंफॉर्मेशन की तीसरी कैटेगरी है जहां पर कंफ्यूजन रहेगा और वो बहुत ज़्यादा रहेगा, जैसा कि इस केस में हुआ है। क्लियर हो गया? हमें इंफॉर्मेशन कितनी कैटेगरीज में मिलती है? कुछ भी इंफॉर्मेशन पजल में मिलने दो, वो ये तीन कैटेगरी से बाहर बिल्कुल भी नहीं जाएगी। या तो उस इंफॉर्मेशन की सारी की सारी इंफॉर्मेशन, उस हिंट की सारी इंफॉर्मेशन हम डायरेक्टली बेस में रिलेट कर सकते हैं, जो कि हमारी पहली कैटेगरी होगी। या फिर अगर वो इंफॉर्मेशन रिलेट करने जाएंगे तो थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होगा, ये दूसरी इंफॉर्मेशन होगी। या फिर कंफ्यूजन बहुत सारा होगा, ये इंफॉर्मेशन की तीसरी कैटेगरी होगी। आप अब तक अगर किसी ने आप में से पजल सॉल्व किया है तो थोड़ा सा ऑब्जर्व करना, सारे की सारी कंडीशंस इन्हीं तीन में से कोई ना कोई कैटेगरी में फिट होती है। ओके, अब हमें पजल सॉल्व करने के लिए, मतलब पजल में मास्टर बनना है तो क्या करना है, देखो इस इंफॉर्मेशन को सबसे पहले तो समझना होगा हमें, ठीक है, कि इंफॉर्मेशन पढ़ने के बाद उसका मतलब समझ में आना ज़रूरी है। मतलब समझने के बाद वो इंफॉर्मेशन इसमें से कौन से कैटेगरी में जाती है ये हमें समझना है, और फिर उसको कैसे डील करना है ये हम सीखेंगे। पजल सॉल्व करना है ये सीखना है, मतलब हम क्या सीखेंगे? सबसे पहले तो इंफॉर्मेशन की कैटेगरी हमें समझनी है और उस कैटेगरी के साथ हमें कैसे डील करना है ये सीखना है, और कुछ नहीं करना है। क्लियर हो गया? तो पजल सॉल्विंग का मैं यहाँ पर एक बार थोड़ा सा हम अल्गोरिदम डिस्कस करते हैं कि एक्चुअली में करना क्या है। पजल सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमें उसकी थीम समझनी है।
ठीक है, थीम समझना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि थीम के अकॉर्डिंग हमें अपना बेस चूज करना है। ओके, जैसे कि हमने, मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक एग्जांपल डिस्कस किया था जो रो बेस्ड अरेंजमेंट था। रो बेस्ड अरेंजमेंट पे बेस कैसा बनाना है ये हमने देखा। वैसे ही जब भी सारी टाइप की पजल हम डिस्कस करेंगे उसमें हर एक में बेस कैसा बनाना है ये ज़रूर हम देखेंगे। बेस बनाने के बाद हमें क्या करना है, सारी इन्फॉर्मेशन पढ़नी है और उस इन्फॉर्मेशन को समझना है। यानी यहाँ पर रोल किसका आ जाएगा, हमारे कॉम्प्रिहेंशन का। कॉम्प्रिहेंशन मतलब जो भी इंफॉर्मेशन हमें दी जाती है वो समझ में आना ज़रूरी है। ओके, इंफॉर्मेशन अगर समझ में आ गई तो हमें क्या करना है, बस उसकी कैटेगरी डिसाइड करनी है। कैटेगरी कैसे डिसाइड करेंगे, ये तो वो इंफॉर्मेशन बेस में रिलेट करने की कोशिश करेंगे और बाकी क्या करना है ये थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया। क्लियर हो गया? अब देखो पजल डिफिकल्ट या आसान कैसे बनती है। अगर पजल में सिर्फ ये दोनों कैटेगरीज की इंफॉर्मेशन है तो puzzle easy to moderate level की होती है, इजी होती है। बेसिकली क्लर्क की अगर एग्जाम देखें तो सारी पजल की कंडीशंस इन्हीं दो कैटेगरीज में मैक्सिमम होती है। अगर ऑफिसर लेवल का पेपर देखते हैं, जैसे कि अभी हम एसबीआई और LIC AAO को फोकस कर रहे हैं, तो यहाँ पर पजल डिफिकल्ट कैसे बनेगी, यहाँ से कुछ कंडीशंस ला दी जाएंगी ताकि कंफ्यूजन ज़्यादा क्रिएट हो। क्लियर है? अगर हमें इस कैटेगरी के साथ डील करने के अप्रोचेस अच्छे से पता है तो हमें ये परेशानी कम होगी। क्लियर है? तो पजल डिफिकल्ट कहाँ से बन सकती है? एक तो कंफ्यूज करने वाली इंफॉर्मेशन को बहुत ज़्यादा दे दिया जाएगा, या फिर कॉम्प्रीहेंशन के लिए कंडीशंस डिफिकल्ट बनाई जाएगी। ठीक है, जैसे कि IBPS PO mains में किया था, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आ, वही एग्जांपल शेयर किया था कि वहाँ पर कंडीशंस क्या किया था, कोडिंग के फॉर्मेट में दे दी गई थी। ठीक है, तो पजल को सिर्फ और सिर्फ इन्हीं दो जगहों से डिफिकल्ट बनाया जा सकता है। तो हमें क्या करना है, बस इसको ध्यान में रखते हुए हमें अपनी सारी प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस करते वक्त हम इन चीज़ों पर ध्यान देंगे कि हमारी इंप्रूवमेंट इन चीज़ों पर हो रही है या नहीं। क्लियर हुआ? ओके, अब इसी को ध्यान में रखते हुए एक पजल हम यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे और देखेंगे कि अभी हमने जो भी डिस्कस किया है उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है। पजल आसान रहेगी, बस यहाँ पर मुझे ये जो अभी हमने डिस्कस किया है उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है ये बताना है। ये आसान पजल में इम्प्लीमेंट करने से क्या होगा कि डिफ़िकल्ट पजल में जो डिफ़िकल्ट पजल होती है इनका भी सॉल्यूशन यही से आता है। क्लियर हो गया सबको? सर स्लाइड शेयर कीजिएगा प्लीज़। ओके, ये पजल आपके स्क्रीन पर है, एक बार ये पजल आप खुद सॉल्व करने की कोशिश करना, देखो क्या बनता मिलता है आपको सॉल्यूशन। आप में से कई लोगों की ये पजल सॉल्व हो चुकी होगी। ओके, पर अब हमें यहाँ पर हमने जो सीखा था वो यहाँ पर कैसे इंप्लीमेंट कर सकते थे ये देखना है।
सबसे पहले तो पहले पैराग्राफ में क्या समझ में आता है हमें कि आठ लोगों को हमें एक लाइन में बिठाना है और सबका फेस कहाँ पर होना चाहिए, नॉर्थ की तरफ। ठीक है, यहाँ से क्या समझ में आता है हमें, यहाँ से पजल की थीम समझ में आ गई। थीम क्या है पजल की, रो बेस्ड अरेंजमेंट है। ओके, लाइन में कितने लोग बैठे हैं, लाइन में आठ लोग बैठे हैं। तो सबसे पहले हम अपना बेस बनाते हैं, one two three four five six seven and eight. ये हमारा बेस बन गया। इन सबका फेस कहाँ पर दिया था हमें, नॉर्थ में दिया था। अब रो बेस्ड अरेंजमेंट अगर है तो हमें कुछ चीज़ें पहले से क्लियर होनी चाहिए, जैसे कि लेफ्ट राइट क्लियर होना चाहिए। अगर हम यहाँ पर सारे लोगों को बिठाते हैं तो इनका राइट हमारे राइट की तरफ ही होगा और इनका लेफ्ट हमारे लेफ्ट की तरफ ही होगा। क्लियर हो गया? ओके, हमारा बेस बन चुका है। अब जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिलेगी उसको हम यहाँ पर रिलेट करने की कोशिश करेंगे, उसकी कैटेगरी डिसाइड करेंगे और फिर देखेंगे कि उसके साथ डील कैसे करना है। जैसे कि हमें पहला पॉइंट दिया है, W is not neighboured by more than one persons. ये पॉइंट कितने लोगों के समझ में आया था? क्या पॉइंट है? W is not neighboured by more than one persons. इसका मतलब है W के बाजू में एक से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए। ओके, एक से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए मतलब यहाँ पर थोड़ा सा ऑब्जर्व करो, अगर W हम यहाँ से लेकर यहाँ तक लेते हैं, मान लो W यहाँ पर लिया तो W के बाजू में कितने लोग आ रहे हैं, दो लोग आ रहे हैं, तो W यहाँ पर तो नहीं हो सकता था। ऐसे अगर ऑब्जर्व करते हैं तो W के लिए सिर्फ जो आखिरी एंड वाली जगह थी वही खाली बचती है ना हमारे पास। ठीक है, पॉइंट क्या था कि W के बाजू में एक से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए थे, और ये पॉसिबल कब हो सकता है, जब W line के एंड पर बैठेगा। क्लियर हो गया? अब देखो ये पॉइंट तो समझ में आ गया हमारे, क्या समझ में आ गया कि W line के एंड में होना चाहिए, पर लाइन के तो दो एंड है, यहाँ पर W कहाँ लेंगे हम, लेफ्ट एंड में लेंगे या राइट एंड में लेंगे, ये कंफ्यूजन है। तो क्या समझ में आता है, ये इन्फॉर्मेशन कौन से कैटेगरी में चली गई है, दूसरी कैटेगरी में, जहां पर कंफ्यूजन तो हो रहा है, पर कंफ्यूजन होने के बाद कितनी केसेस बन रही है, सिर्फ दो केसेस बन रही है। एक केस में W आएगा लेफ्ट एंड में और दूसरी केस में W आएगा राइट एंड में। तो अगर कंडीशन में लिमिटेड कंफ्यूजन होता है तो हमें क्या करना है, दो केसेस बनानी है। एक केस में W को ले लेंगे लेफ्ट एंड में, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और दूसरी केस में W को ले लेंगे हम राइट एंड में। क्लियर है? अब देखो इस पॉइंट में कुछ भी कंफ्यूजन छूटा है क्या, सारा का सारा क्लियर हो गया। W के बाजू में एक से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए, सेटिस्फाई हो चुका है। क्लियर है? अब देखो ये पॉइंट रिलेट करने के लिए सबसे पहले तो ये पॉइंट समझना ज़रूरी था, इसीलिए मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि बेस बनने के बाद जो भी कंडीशंस हमें मिलेगी वो समझ में आना बहुत ज़रूरी है। ओके, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अगल, अगला पॉइंट क्या दिया है, S sits second to the right of Q. S कहां पर बैठता है? Q के सेकेंड राइट में। यहां पर ये पॉइंट रिलेट करने की कोशिश जरा करते हैं, Q यहां पर, S यहां पर, Q यहां पर, S यहां पर। बहुत सारा कंफ्यूजन होगा, Q और S confirm रख ही नहीं पाएंगे हम। तो ये कंडीशन कौन से कैटेगरी में चली गई है? तीसरी कैटेगरी में, जहां पर कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, अब देखो अगर क-, कोई कंडीशन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर रही है तो हम क्या करेंगे, उस कंडीशन को बस हम शॉर्ट सिंबल में, शॉर्ट फॉर्मेट में नोट डाउन करेंगे। ओके, इससे फ़ायदा क्या होता है कि हमें पजल बार-बार पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, अब देखो ये S sit second to the right of Q हमने यहाँ पर नोट डाउन कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं। आगे पॉइंट क्या दिया था? V is the immediate neighbour of W. V जो है W के इमीडिएट नेबर प्लेस में होना चाहिए। W का इमीडिएट नेबर मतलब V यहाँ पर आना चाहिए था। सेम इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पर भी रिलेट करनी होगी, W के बाजू में मतलब V यहाँ पर आना चाहिए था। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं। आगे क्या दिया था हमें? Three person sits between V and R. V और आर के बीच में कितने लोग बैठते हैं? तीन लोग। क्या दिया है हमें? V और आर के बीच में गैप दिया है, पर इसमें से लेफ्ट में कौन है, राइट में कौन है, ये पता है क्या हमें? नहीं है। अगर रो बेस्ड अरेंजमेंट में लेफ्ट राइट पता नहीं है तो हमें सारे पॉसिबल केसेस कंसिडर करने हैं। मतलब ये आर जो है वी के राइट में भी हो सकता था और वी के लेफ्ट में भी हो सकता था। ये दोनों चीज़ों के हमें कंसिडर करके चलना है। यहाँ पर वी के लेफ्ट में तीन प्लेसेस छोड़कर आर लेने की कोशिश अगर करेंगे तो क्या आर को ले पाएंगे हम? यहाँ पर नहीं ले पाएंगे। तो यहाँ पर आर लेफ्ट में नहीं आएगा, आर कहाँ पर आएगा? राइट में। एक दो तीन प्लेसेस छोड़कर आर कहाँ पर आ जाएगा? यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर हो गया? ये रहा आर। अब इस केस में जरा देखो, वी के दोनों साइड में आर को रिलेट करने की कोशिश करते हैं। तीन प्लेसेस छोड़कर राइट में जा सकता है क्या आर? नहीं। तो इस केस में आर डेफिनेटली कहाँ पर आना चाहिए था? तीन प्लेसेस छोड़कर आर आना चाहिए था लेफ्ट में। क्लियर हो गया? रो बेस्ड अरेंजमेंट में मैं फिर से एक बार कहता हूं, अगर सिर्फ गैप दिया है तो लेफ्ट राइट क्लियर नहीं होता है और हमें दोनों की तरफ की पॉसिबिलिटीज चेक करनी है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या दिया है? Q is not to the right of T. Q जो है वो T के राइट में नहीं है, मतलब वो कहां पर होना चाहिए था? T के राइट में नहीं होना चाहिए, मतलब कहां पर होना चाहिए? वो T के लेफ्ट साइड में ही होना चाहिए था। क्लियर हो गया? क्या दिया था हमें? Q is not to the right of T. T के राइट में नहीं, मतलब डेफिनेटली कहां पर होगा वो? T के लेफ्ट में होगा। ओके, अब देखो यहां पर Q था ही नहीं तो T को रिलेट करने के लिए जाते तो बहुत सारा कंफ्यूजन होता। तो बहुत सारा कंफ्यूजन तीसरे कैटेगरी की इंफॉर्मेशन, यानी हमने उसको साइड में नोट डाउन कर लिया। ओके, आगे देखते हैं क्या दिया है।
There are as many persons between V and T as between T and R. Point को एक बार फिर से पढ़ते हैं, क्या दिया है? वी और टी के बीच में जितने लोग हैं उतने ही लोग कहां पर है, टी और आर के बीच में। क्या समझ में आता है हमें यहां पर? टी से वी जितने डिस्टेंस पर है उतने ही डिस्टेंस पर कौन है, आर है। यानी यहां पर वी और टी, ये देखो वी और टी का जो गैप था वो क्या दिया था, टी और आर के गैप के हमें बराबर दिया था, ये कंडीशन दी थी। टी से वी जितनी दूरी पर है उतनी ही दूरी पर आर होना चाहिए। इसका मतलब टी वी और आर के बीचों बीच होना चाहिए ना, तभी तो ये कंडीशन पॉसिबल हो सकती है, है ना? क्योंकि एक पॉइंट दो पॉइंट से सेम दूरी पर तभी हो सकता है जब वो उनका मिड पॉइंट हो, अगर वो एक लाइन पर है तो। ओके, अब यहाँ पर टी कहाँ पर आ जाएगा, इनके बीचों बीच, यानी यहाँ पर लेना है, और यहाँ पर टी इनके बीचों बीच मतलब कहाँ पर आना चाहिए था, यहाँ पर। चलो ले लेते हैं, क्लियर हो गया। ओके, अब इसके बाद में आखिरी पॉइंट क्या दिया था हमें, यू और आर के बीच में दो लोग बैठते हैं। क्या है पॉइंट? You और आर के बीच में दो लोग बैठते हैं। बात फिर से वही आ गई, यहाँ पर हमें सिर्फ गैप पता है, लेफ्ट राइट क्लियर नहीं है, तो हमें लेफ्ट और राइट दोनों को कंसिडर करना होगा। अब राइट में दो प्लेसेस छोड़कर यू जा सकता है क्या? यहाँ पर नहीं जा सकता है, तो एक दो प्लेसेस छोड़कर you compulsory कहाँ पर आ जाएगा, लेफ्ट में। लेफ्ट में यहाँ पर दो प्लेसेस छोड़कर यू आ सकता है क्या इस केस में? नहीं आ सकता है, तो यू को कंपलसरी कहाँ लेना पड़ेगा हमें, राइट में लेना पड़ेगा। क्लियर हो गया यहाँ तक? ओके, अब तक हमने क्या किया है, पहले बेस बनाया है सबसे पहले तो थीम को समझकर, और बेस बनने के बाद जो भी कंडीशंस हमें दी है उन कंडीशंस को हमने बेस में रिलेट करने की कोशिश की है, कैटेगरी समझकर आगे जो कुछ भी किया है आपको क्लियर हुआ होगा। अब हमारे पास सिर्फ इतनी इंफॉर्मेशन बची हुई है। अब हमारा काम क्या है, ये इंफॉर्मेशन यहाँ पर इन दोनों केसेस में रिलेट करने की कोशिश करनी है। ओके, अब ये इंफॉर्मेशन क्या है, क्यू के सेकंड राइट में एस चाहिए और टी के लेफ्ट में क्यू चाहिए। इंफॉर्मेशन को ध्यान में रखना, क्यू के सेकंड राइट में एस और टी के लेफ्ट में क्यू। ओके, अब टी तो यहां पर है, इसके लेफ्ट में कोई जगह खाली है क्या क्यू के लिए? नहीं है। इसके लेफ्ट में कोई भी जगह क्यू के लिए खाली नहीं है, मतलब ये केस क्या हो जाएगी हमारी, ये केस गलत हो जाएगी क्योंकि उसमें क्यू हम रख ही नहीं सकते। यहां पर देखते हैं टी के लेफ्ट में एक दो तीन जगह खाली है, तीन में से हमें हर जगह पर चेक करना है कि क्यू कहां कहां पर आ सकता है। ठीक है, अगर क्यू को हम यहां पर लेने की कोशिश करते हैं, क्यू अगर हमने यहां पर ले लिया तो एक छोड़कर दूसरे राइट में यहां पर एस आ सकता है क्या? नहीं आ सकता है। इसका मतलब क्यू यहां पर नहीं आना चाहिए था। क्यू कहां पर आना चाहिए था? क्यू आना चाहिए यहां पर, इसके सेकंड राइट में यहां पर कौन आ जाएगा? एस आ जाएगा।
ओके, ये जगह खाली थी, यहाँ पर भी क्यू को नहीं ले सकते थे क्योंकि सेकंड राइट एस यहाँ पर नहीं आ सकता था। क्लियर हो गया। अब आठ में से सात लोग तो हमारे सामने आ गए, सिर्फ एक बचा है, और वो कौन बचा है? पी। यहाँ पर कौन आ जाएगा? पी आ जाएगा। क्लियर हो गया, हमें सॉल्यूशन पूरा का पूरा मिल गया है। ठीक है, एक बात थोड़ी सी नोटिस की होगी आपने कि पजल हमने दोबारा नहीं पढ़ी है, इसमें से कोई भी कंडीशन दोबारा नहीं पढ़ी है, एक बार ही पढ़कर पूरी पजल सॉल्व कर दी है। पजल आसान थी, बिल्कुल आसान थी। पजल सिर्फ एक बार पढ़कर सॉल्व अगर करना है तो क्या मैटर करता है, देखो हमारी डिसिप्लिन यहाँ पर कितनी अच्छी है। ठीक है, जहाँ पर भी कंफ्यूजन बनेगा उस कंफ्यूजन को हम कितना स्मार्टली और डिसिप्लिन्ड अप्रोच में हैंडल कर सकते हैं, यहाँ पर हमारे पजल सॉल्यूशन का टाइम डिपेंड रहता है। क्लियर है? अगर आपको सारी चीज़ें यहाँ पर जो मैंने डिस्कस की है क्लियर हुई है और आपको वो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और आपको इस वीडियो के बारे में क्या लगा है ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। ठीक है, पजल्स के अगले सेशन में हम मतलब पजल का LIC AAO और SBIPO इनके लिए पजल की सीरीज़ हम बहुत ही जल्दी चालू करने वाले हैं, उसमें और टाइप की पजल्स के साथ और डिटेल में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, stay tuned, thank you and have a nice day.